काता है current in the given circuit, ये एक circuit दिया हुआ है, इस circuit में मुझे current की value निकाल नहीं है, देखो, current की value पूरे circuit में निकाल नहीं है, तो B is equal to I, ohms law, इस पूरे circuit के लिए लगा दो, तो current I is equal to पूरे circuit का voltage, और पूरे circuit का resistance, तो पूरे circuit में voltage कितना, 4.8, तो पूरे circuit में voltage 4.8 आ गया, और प resistance को हम लोग calculate करते हैं, कि ये resistance कितना है, तो इस resistance की calculation के लिए आप देख रहे हो, ये वाला resistance, और ये वाला resistance, बोध हैं series, ठीक है, मतलब इस को मैं, इस circuit को मैं ऐसे बना सकता हूँ, ये ऐसे, और ये आपस में, ऐसे ये सारे series में है, 6 के, 6 के, और 3 के, और यहां से, प्लस माइनस लग गया है, 4.8 बोल्ट, ठीक है, तो ये अगर दोनों series में है, तो 6 और 6 कितना हो गया, 12, तो ये अब circuit कुछ हम, हमें ऐसे दिखने लगेगी, ठीक है, तो ये आजाएगा 12 ohm, और ये आजाएगा 3 ohm, और यहां से पहले से, प्लस माइनस 3 बोल्ट की, बैट ये बोथ are connected in parallel, तो ये दोनों किस में है, पैरलल में है, तो अगर पैरलल में है, तो net resistance पैरलल में 2 का होता है, r1, r2 and divided by r1 plus r2, दो का resistance पैरलल में direct use करते हैं, that is 12 multiplied by 3 and 12 plus 3, 12 plus 3 कितना हो गया, 15, तो ये 12 multiplied by 3, that is 15, तो ये 5 तो ये 12 अपन 5 ohm, this is the 12 अपन 5 ohm net resistance of the circuit, so current I is equal to voltage upon resistance, voltage is equal to 4.8, resistance 12 over multiplied by 5, तो 12 4.8 2.8 2.8 2.8 current flow होगा 2.8 current flow होगा ठीक है 2.8 बच्चो इसमें that is हम लोग का D option सही है I hope किया समझे sab 4.8 कि बच्चो इसमें किरण–